हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं एक बार फिर से हाजिर हूँ आपके यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है bindas boy tech with fun. आज के टॉपिक में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके mobile में कोई भी एक कोई भी एप्लीकेशन हो जो आपके प्ले स्टोर से डाउनलोड किया हो या फिर आपका mobile का सिस्टम का एप्लीकेशन हो, आप उसे Bluetooth की मदद से भेज सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आप अगर सोच रहे होंगे कि ये कौन सी बड़ी बात है, तो मैं आपको बता दूं कि आप उन्हीं एप्लीकेशन को Bluetooth की मदद से भेज सकते हैं जो एप्लीकेशन आपके फ़ाइल में सेव हो। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि आप उन्हीं एप्लीकेशन को भेज सकते हैं जो आपके फ़ाइल में हो। आप उन एप्लीकेशन को सेंड नहीं कर सकते हैं जैसे जो आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड किया हो या फिर आपका सिस्टम का एप्लीकेशन हो, आप उन्हें Bluetooth से सेंड नहीं कर पाएंगे। तो मैं आज उन्हीं तरीक़ों को आप बताने वाला हूं। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ और सीखते हैं कि कैसे आप अपने Bluetooth की मदद से सिस्टम के एप्लीकेशन या फिर प्ले स्टोर से डाउनलोड किए हुए एप्लीकेशन को Bluetooth की मदद से कैसे भेजें। अक्सर ऐसा होता है फ्रेंड्स, जैसे कि हम लोग के पास एंड्रॉयड सेट यूज करते हैं और अगले बंदे के पास xender नहीं होता है, xender shareit नहीं होता है, तो हम उसे एप्लीकेशंस वगैरह सेंड नहीं कर पाते हैं। तो मैं उन्हीं प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर के आया हूँ। फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके एक बगल में बेल आइकन आ रहा होगा, उस पर ऑल पे सेट कर दे फ्रेंड्स, ताकि हमारे चैनल पे आने वाले हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप उस वीडियो का सबसे पहले लाभ उठा पाएँ और आप हमारे चैनल का एक हिस्सा बन सकते हैं। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करता हूं मैं जल्दी से वो ट्रिक और मैं बता देता हूं कि कैसे आप किसी भी एप्लीकेशन को Bluetooth की मदद से कैसे भेज सकते हैं। तो उस एप्लीकेशन को मैं आपको वीडियो में बता दूंगा कि वो कहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी तो मैं आपको बता देता हूं इसका ट्यूटोरियल कि कैसे आप इसे यूज कर सकते हैं और किस तरह से आप mobile के किसी भी एप्लीकेशन को बहुत ही इजीली Bluetooth की मदद से सेंड कर सकते हैं। तो मैं इसे अभी कर लेता हूं ओपन। ओपन करने के बाद ये कुछ लोडिंग लेगा फ्रेंड्स। लोडिंग लेने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। उसके बाद ये सारे हमारे प्ले स्टोर से डाउनलोड किए हुए एप्लीकेशन हैं। अगर आप चाहते हैं कि हमारे mobile के जो एप्लीकेशन है वो भी हमें सेंड करनी हो तो आप यहाँ पे ऊपर में सर्च, सर्च बटन के बगल में जो थ्री डॉट्स है उस पर क्लिक करनी है। उसके बाद यहाँ पे आप ऊपर में ही देखे हों, देख रहे होंगे कि शो सिस्टम एप्लीकेशन, आपको इस पर क्लिक कर देनी है। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ लोडिंग लेगा फ्रेंड्स, कुछ देर रुक जानी है। उसके बाद आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पे हमारे सिस्टम के एप्लीकेशंस भी आ गए हैं। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि आप mobile के किसी भी एप्लीकेशन को, चाहे वो सिस्टम का हो या फिर प्ले स्टोर से डाउनलोड किया हुआ कोई भी एप्लीकेशन हो, आप बहुत ही इजीली उसे Bluetooth की मदद से सेंड कर सकते हैं। तो मैं आपको वो ट्रिक बता देता हूँ। जैसा कि मैं इसमें से किसी भी एग्जांपल के लिए मैं किसी भी एप्लीकेशन को यूज़ कर लेता हूँ, जैसे कि मैं कोई भी एप्लीकेशन को यूज़ कर लेता हूँ। जैसे कि मैं ये काइन मास्टर एप्लीकेशन आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने इसे लिया सेलेक्ट कर, उसके बाद ऊपर में जो थ्री डॉट है उस पर क्लिक करनी है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे में आ जाइएगा, शेयर लिंक के बाद जो save to HD card है आपको इस पर क्लिक कर देनी है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कर देनी है। अलाउ पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स ये आपका जो फाइल्स है वो आपको एसडी कार्ड में सेव कर देगा। एसडी कार्ड मतलब कि मोबाइल का जो स्टोरेज होता है सिस्टम हमें उसी को एसडी कार्ड मान करके चलता है। तो आप ये मत सोचिए कि आपका एप्लीकेशन एसडी कार्ड में सेव हुआ होगा, नहीं फ्रेंड्स ऐसा नहीं है, आपका एप्लीकेशन मोबाइल स्टोरेज में सेव हुआ होगा। तो मैं चलता हूँ अभी उस अपने फाइल मैनेजर में और देखता हूँ कि वो सेव हुआ है कि नहीं। तो फिर उसके बाद मैं अपने फाइल मैनेजर को ओपन कर लेता हूँ। फाइल मैनेजर को ओपन करने के बाद जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एसडी कार्ड में नहीं जाना है आपको, आपको डिवाइस स्टोरेज में जाना है, सिस्टम स्टोरेज में जाना है। उसके बाद आपको उस पर क्लिक करनी है। उस उसके बाद आप यहाँ पे ऐप शेयर Bluetooth करके एक फोल्डर बन गया होगा, आपको उस पर क्लिक करनी है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा काइन मास्टर पूरी तरह से यहाँ पे सेव हो गया। उसके बाद मैं आपको बताने वाला था कि आपको एप्लीकेशन को कैसे Bluetooth की मदद से शेयर कर सकते हैं। तो इसके बाद आपको इसे क्लिक करनी है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मोर पे क्लिक करनी है। मोर पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको शेयर बटन पे क्लिक करनी है। शेयर बटन पे क्लिक करने के बाद आप किसी भी मदद से, किसी भी चीज़ से आप उस अपने एप्लीकेशन को शेयर कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन हैं, व्हाट्सअप, Bluetooth, जीमेल, xender. अगर आपके फ्रेंड के पास, आपके फैमिली मेम्बर के पास xendr❎ नहीं है तो आप इस एप्लीकेशन से आप बहुत ही इजीली Bluetooth की मदद से किसी भी एप्लीकेशन को आप सेंड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे चैनल पे आने वाले हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर को ऑन करनी है। प्ले स्टोर को ऑन करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे लिखना है ऐप शेयर। ऐप शेयर लिखने के बाद फ्रेंड्स आपको सर्च कर देनी है। सर्च करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे थर्ड नंबर पे वो एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा फ्रेंड्स, जिसकी मदद से आप किसी भी मोबाइल एप्लीकेशन या सिस्टम प्ले स्टोर से डाउनलोड किया हुआ किसी भी एप्लीकेशन को आप बहुत ही आसानी से Bluetooth की मदद से भेज सकते हैं। फ्रेंड्स मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से भी जाकर के बहुत ही ईजिली इसे डाउनलोड कर सकते हैं। मिलते हैं अगले टॉपिक पे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें।
Like a Hellcat.